नमस्कार रसमाचार भारती में आपका हार्दिक श्वागत है गंगा नदी का जलस्तर बढ़ जाने से तेगरा प्रखंड के कई पंचाईतों में प्रवेश किया पानी बाड की बनी स्थिती लगाया गया औस्थाई स्वास्त सिवेट तेगरा प्रखंड श्यत्र गंगा नदी में जलस्तर बढ़ने के कारण प्रखंड श्यत्र के कई पंचाईतों में पानी प्रवेश कर गया है इस कारण बाड की इस्थिती उत्पन हो गई है लोग के घरे में पानी प्रवेश करते ही उनकी समस्याई भी बढ़ गई है रहने स समेत प्रखण के कई पंचायत बाट से प्रभावित होने की सुचना है। वही गाउं में पानी प्रभेश कर जाने की सुचना के बाद अनबंडली अस्पताल तेगरा की ओर से रात गाउं पंचायत के भगवानपूर चक्की वाट 13 और 14 एबं बिनलपूर में औस्थाई स्वात सिविर लगाया गया है जहां डॉक्टर, A.N.M., L.T., फर्मसिस समेत, म अहीं तेगरा के कई पंचायतों में बाद का पानी प्रभेश कर जाने की सुचना पाकर, A.N.T. जीला महसची, मुहमद मक्बूल आलम ने बाद छेत्रों का दोरा कर वहा के लोगों से मिलकर इस्थितिक की जानकारी ली मकूल आलम ने कहा कि वीडियो ने जल्द से जल्द नाव की मवस्था करवाने की आज सूछना प्राफ्ष़ हो रही थी कि अधर भगवानपूर सख्षी बिनलपूर के तरफ लोहों के धरों में पानी आना चालो हो गया तो हम लोग पुछना प्राफ्ट हुआ तो हम लोग जाए और सबसे पहले हम लोग बागवानपूर शक्ची जो है वार्ट सिंग्चा 1314 का नियुशन किया उसके बाद बिनलपूर और उज़र मदरापूर वगेरा जाकर के पेशने करतां किया जम्रा का जल स्तर बढ़ने करण कि अब यु पानी जो है लोगों के घरों तक पहुः रहा है और जब लोगों के घरों तक पहुँच्ने लगता है तो बहुत बढ़ा समस्या उत्वन हो जाता है हम लोगे नजर ऐस back मने देखा लोग इस सबसे बरा समस्या है वहां पर नौ का। नौ का समस्या है। गोशुद्पधन दूइ कर द अच दोड़ीड को झेखते हम आस्थाये विधाई मान में पिई घयरा मरतन सिम्मर्दैट्धि और तेगरा अनुमंदल पदादिकारी, दिकास पदादिकारी तेगरा ये सारे पदादिकारियों को हालात का पुरा सुछना दिया है, पदादिकारी दियों ने पुरा स्वासन दिया है, तो जो भी जोगयात होगी पूरी तरीकेश उसको हम लोग मुस्ताइदी के साथ हम लोग क कर दो